आप लोग के हमारे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी नाश्ता और उसके साथ ज़बरदस्त चटनी बनाएंगे। ऐसा नाश्ता बनाएंगे जो घर में बच्चों और बड़े बहुत पसंद करेंगे। आप एक बार बना लेंगे ना तो यही नाश्ता बार बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए आज के नाश्ता देख लेते हैं कैसे बनाना है। नाश्ता बनाने से पहले हम चटनी के यहाँ तैयारी किए हैं। तो हम यहाँ मूली, दो मूली हम अच्छा से इनका छील लिए हैं और छील के धो के छोटा छोटा हम काट लिए हैं। और दो टमाटर यहाँ हम काट लिए हैं छोटा छोटा। यहाँ हम लहसुन ले लिए हैं, कली दस कली होगा। अब यहाँ हरी मिर्च ले लिए हैं। तो पहले हम चटनी की तैयारी कर लेते हैं, फिर बाद में हम नाश्ता बनाएंगे। तब चलते हैं गैस की तरफ। इस पर हम पैन बैठा दिए हैं। पैन हमारा गर्म हो गया है। इसमें थोड़ा सा सरसों तेल डाल देंगे और सरसों तेल डालकर इसमें हम मूली, लहसुन, हरी मिर्च को हम फ्राई कर लेंगे। इनको हम दो तीन मिनट तक से अच्छा तक अच्छा से भून लेंगे हम। यहाँ हमारा मूली और लहसुन, हरी मिर्च फ्राई हो गया है। इसमें हम टमाटर को डाल देंगे। टमाटर को डालकर इनको भी अच्छा से दो तीन मिनट तक भून लेते हैं हम। यहाँ देखिए अच्छा से हमारा भून गया है। अब इनको गैस को कर देंगे बंद। इनको हम रख देते हैं दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए, ताकि अच्छा से ठंडा हो जाए तब हम चटनी बनाएंगे। तब तक से हम यहाँ नाश्ते को तैयारी कर लेते हैं। नाश्ते की तैयारी करने के लिए हम ग्रेडिंग जार ले लिए हैं। यहाँ ले लेंगे मटर, हरी मटर ले लिए हैं। इनका छिलका उतार के अच्छा से हम धो लिए हैं साफ़ सुथरा। अब इसमें आधा कटोरी हम सूजी डाल देंगे। और इसमें हम आधा चम्मच ले, बड़ा चम्मच, आधा चम्मच इसमें हम चावल का आटा डालेंगे। अब इनमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे, बहुत सारा धनिया पत्ता डाल देंगे। अब इनमें हम हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च मिर्च अपने तीखा के अनुसार ले सकते हैं। इनमें हम लहसुन डाल देंगे। लहसुन दस बारह कली होगा। अदरक डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के इनको पीस पीस के एकदम पेस्ट बना लेंगे। यहाँ देखिए हमारा सारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है नाश्ते वाला। अब इनको क्या करेंगे कि कटोरी ले लेंगे। कटोरी में हम सारा पेस्ट को ट्रांसफ़र कर देंगे। आज का नाश्ता एकदम ज़बरदस्त बनने वाला है। आप लोग वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम थोड़ा सा ग्रेटिंग जाल धोकर पानी डाल दिए हल्का सा। अब यहाँ हम चटनी पीस लेते हैं तब तक से। यहाँ हमारा ठंडा हो गया है। ग्रेडिंग जाल ले लेंगे, इसमें हम डाल देंगे सारा। तब तक से चटनी बनाकर हम साइड में रख देते हैं। तब नाश्ते हम फिर बनाएंगे बाद में। थोड़ा सा धो के हम पानी डाल देते हैं क्योंकि बहुत सारा पैन में तेल लगा हुआ है, उसको फेंकेंगे नहीं। तो अब इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे हम। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ दो आम का अचार ले लिए हैं हम। आम का अचार तो सभी के घरों में होता है। अब इसको क्या करेंगे कि इनका अठली को फेंक देंगे, गुद्दी इनका डालेंगे चटनी में। हमारे यहाँ मम्मी जब भी चटनी बनाएगी ना तो अचार डालेगी आम के। तो हम लोग पूछेंगे तो मम्मी बोलेगी कि अचार थोड़ा सा डाल देने से ना चटनी में खट्टापन आ जाता है और चटनी का टेस्ट बढ़ जाता है, तो इसलिए हम लोग भी डालते हैं। यहाँ देखिए हम चटनी का पेस्ट पीस कर पेस्ट बना लिए हैं।
अच्छा सा पेस्ट बन गया है। इनको क्या करेंगे, कटोरी में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसमें एक चम्मच हम तेल डाल दिए हैं सरसों का। सरसों का तेल डाल दे, डाल देने से ना चटनी का स्वाद और बढ़ जाता है। यहाँ हम नाश्ते वाले पेस्ट ले लिए हैं। अब हम नाश्ते की तैयारी कर लेते हैं। तो इसमें हम दो बड़ा प्याज एकदम छोटा छोटा काट लिए हैं। अब इसमें हम एक टमाटर भी काट लिए हैं छोटा छोटा काट के। और भी सब्ज़ी अपने पसंद के डाल सकते हैं, जैसे गाजर हो, शिमला मिर्च आप डाल सकते हैं अपने पसंद का सब्ज़ी। अब इसमें हम एक नींबू का रस डाल देंगे। नींबू का रस डाल देंगे इसलिए कि थोड़ा सा नाश्ते थोड़ा सा खट्टापन हो जाएगा ना तो और भी टेस्ट बढ़ जाता है, तो इसलिए हम एक नींबू का रस डाल दिए हैं। अब इसमें हम आधा चम्मच काली मिर्च के पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा के पाउडर डाल देंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच डाल देंगे यहाँ गरम मसाला। अब यहाँ थोड़ा सा हम आधा चम्मच कम लगभग डाल देंगे यहाँ पास्ता मसाला। पास्ता मसाला का डाल देने से ना और भी नाश्ते का स्वाद बढ़ जाएगा और और भी टेस्ट बढ़ जाता है, अच्छा लगता है। एक बार आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, एक बार बनाकर, बहुत ही ज़बरदस्त ये नाश्ता है। अब यहाँ स्वाद अनुसार नमक डालकर इनको अच्छे से हम घोल बना लेंगे। बैटर अच्छा से हम तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से आपको बैटर को रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखता है। चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ गैस पर पैन रख के थोड़ा सा तेल डाल दिए हैं। आपको ये नाश्ता बनाने बनाने के लिए ना नॉन स्टिक बर्तन रहेगा ना तो और भी अच्छा रहेगा। नॉन स्टिक बर्तन में ना थोड़ा सटेगा नहीं, ऐसे नॉर्मल तवा पर भी बना सकते हैं, उस पर ज़्यादा तेल लगा कर बनाइएगा ना तो उस पर भी नहीं सटेगा। अब उजला वाला ये सफ़ेद वाला तिल थोड़ा सा डाल देंगे, थोड़ा सा यहाँ हम सरसों डाल दिए हैं, राई। इनको हल्का सा चटका लेंगे, फिर हम नाश्ता बनाएंगे। अब इनको हम डालेंगे वो छोटा छोटा, आप उतना ही डालिएगा जितना कि हमारा पैन में आ जाए, ज़्यादा नहीं डालिएगा। इस तरीके से छोटा छोटा डालेंगे हम। देखिए छोटा छोटा डालकर इनको हम सेकेंगे। तो देखिए यहाँ एक तरफ से हमारा सेक गया है, अब इनको पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे हम। पलटते पलटते हुए दोनों तरफ से हम सेक लेते हैं। तो यहाँ देखिए एक तरफ से हमारा सेक गया है, अब इनको पलट कर दूसरे तरफ से भी सेक लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को अगर देख रहे हैं तो वीडियो को फुल ज़रूर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर रोज़ नए वीडियो आते हैं, रोज़ नए रेसिपी आते हैं। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक भी कर दीजिएगा। अब थोड़ा सा तेल डाल दिए ऊपर से, इनको उलटते पलटते हुए दोनों तरफ से हम अच्छा से पका लेंगे। देखिए ये तिल डाल देने से ना तो थोड़ा सा ये देखिए नाश्ता में हमारा उजला उजला ऊपर से भी दिख रहा है, तो देखने में भी अच्छा लगता है, स्वाद में भी आपको टेस्ट आएगा। तो यहाँ देखिए हमारे सारे नाश्ते यहाँ बनकर तैयार हो गए हैं, दोनों तरफ से हमारे सेक गए हैं। अब इनको हम क्या करेंगे, एक एक करके निकाल लेंगे। इसी तरह से सारा बैटर को हम बना लेंगे। जिस तरह से हम शुरू बार बनाए ना उसी तरह से हम उसी तरह से हम तेल लगाएंगे, फिर डालेंगे तिल, फिर उसी तरह से बना लेंगे सारा बैटर को हम। तो यहाँ देखिए सारे नाश्ता हमारा बन के तैयार हो गया है। देखिए एक ही करके हमने सारा बना लिए हैं, आप लोग का दिखाते हैं।
देख, देखिए आप लोग का एक तोड़ कर भी दिखाते हैं कितना एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी और एकदम चटपटा बनकर तैयार हो गया है। यहाँ हम उसके साथ यहाँ चटनी भी बनाए हैं। तरीके से नाश्ते आप लोग भी बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और चटपटा है। ठंडी के मौसम में तो और भी ज़बरदस्त रहता है। ठंडी के मौसम में बनाकर खाइए, घर में बच्चे और बड़े बहुत पसंद करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। तब तक वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। Bye bye.